नमस्कार वच्चों मैं अमरनाज्या आपके समझ कक्षा साथमी का गनित का वर्चिट संक्या 33 लेकर के उपस्थित हूँ यह दिनांग 26 नवंबर 2021 के लिए है हमारा टॉपिक है राशियों की तुलना अब हम प्रतिसत से अनपात में कैसे बदले जब कोई भाग अनपात के र रूप में परवर्तित करते हैं यदि आप देखे होंगे आप से कहा जाता है जो कि सौ रूपे है आपस में दो अनपातीन में बाट लो तो कितने कितने परसेंट मिले तो ऐसे ही जैसे दिया हो एक्जामपल दिया हो यदि 15 मिठाईयों में से मोनु को 3 मिठाईयां और कितना था 15 तो 3 बटे 15 और सो से परसेंट में निकालने के लिए सो से मल्टिप्लाई कर देते हैं तो यह 20 परसेंट आ गया इसी प्रकार सोनु का निकालने के लिए सोनु को कितना था 12 और टोटल है 15 बारा बटे 15 उसको सो से मल्टिप्लाई कर दिये तो आएगा 80 परसेंट इसी प्रकार दिया हुआ है प्रत्षत के अनुसार बिद्धी या कमी, आप देखे होंगे, जो कि आपके पिताजी की तनखा बढ़ जाती है कभी, तो उसमें कितने पर्सेंट की बिद्धी होती है, आप उसको निकाल सकता है, या दिया होता है, जो कि आज करोना के में निरक्षर व्यक्तियों की संख्या 10 वर्सों में 150 लाग से घट करके 100 लाग हो गई है तो कमी का प्रत्सत क्यात करें तो मूल राशी आपको दिया गया है जो पहले हुआ है उसको मूल राशी डेड़ लाग एक सो पचास लाग से घट करके आराम में जो अनपड़ व्यक्तियों की संख्या थी वह 150 लाग थी और राशी में परवर्तन हुआ अनपड़ व्यक्तियों की संख्या में जो कमी आई उसको कहते ही तो यह डेड़ 150 लाग में से 100 लाग घट गया तो यह 50 लाग आया अंसर अब कितनी प्रत्सत की कमी आई तो रासी में परवर्तन अपन में मूल रासी मूल रासी आरम में जो था तो उसको मल्टिप्लाइ करने के बाद यहा है अब देखिए यहां पर अगला दिया हुआ है खरीदना बेचना खरीदना बेचना क्या होता है जैसे फैक्ट्री से सामान निकला दुकांदार फैक्ट्री से खरीदा तो यह इसके लिए खरीदता है और यह फैक्ट्री जिस पे बेचता है उसको सीपी कहते हैं SP और जिस पर यह खरीदा उसके लिए CP कहलाएगा इसी प्रकर दुकांदार आपको जो बेचता है वो कहलाएगा SP दुकांदार के लिए यह हो गया CP और यह दुकांदार आपको जो बेचता है वो कहलाएगा SP तो अब ये ज़्यादा है ये कम है ज़्यादे में खरीदा कम में बेचा तो नुक्सान हुआ गाटा हुआ और ज़्यादा कम में खरीद करके ज़्यादे में बेचा तो फायदा हुआ यहाँ पर दिया हुआ है दुकानदार द्वारा खरीद मुल्क को CP कहते हैं दुकानदार जिस कीमत पर बेचता है उसे SP कहते हैं अब यहाँ पर दिया हुआ है 120 रुपे में खरीदा गया फूलदान 108 रुपे में बेचा जाता है तो क्या होगा घाटा होगा या फायदा होगा 120 रुपे में खरीदा था 108 में बेचा कम में बेचा तो हानी यहाँ पर हानी हुआ ठीक है और 150 540 रुपे में बेची गई एक खिलोने कार इतने में खरीदा गया था कम में खरीदा गया था जादा में बेचा तो यहाँ पर लाब हुआ अब डेड़ा एक हजार के में खरीदी गई एक साइकल एक हजार में ही बेची तो यहां ना प्रोफिट ना लॉस कोई भी नहीं हुआ ना लाव ना हान अब जदी CP SP बढ़ा हो CP से यानि चादे में खरीदा जादे में बेचा कम में खरीदा था तो वहां पे लाव होता है तीसरे कंडिसे में न लाव हुआ न फैदा हुआ न नुकसान हुआ न लाव न हान CP और SP दोनों बराबर है और तीसरे में था इसमें पहले में था CP जदी जादे में खरीदा और कम में बेचा तो हानी होगा तो उल्टा होता है CP में से SP घटाते है अब देखिए प्रत्सत के रूप में लाव या हानी के रूप में दिया गया है यहाँ पे पहला सवाल है आपके पास एक बस्तू 50 रुपे में खरीदा गया और 12 परसेंट के नुकसान पे बेचाज गया तो इसका विक्रे मुल ज्याद कीजिए तो क्रे मुल आपको दिया है 50 रुपे हानी दिया हुए 12 परसेंट किसका होगा इस पचाश रुपे का 12 परसेंट CP SP बरावर होता है CP माइनस हानी अब हानी निकाल लिए हानी 12 परसेंट of CP तो इसका निकाला गया तो यह 6 रुपे आया तो इसमें से घटा दिया तो 44 रुपे इसका SP निकल गया उसी प्रकार यहां पे कह रहा है रूही 9000 में एक टीवी खरी दी दो साल बाद उसे 6000 रुपे में बेच दिया तो रूही के लिए लाव या हानी का प्रस्त गयात कीजिए तो रूही 9000 में खरी दी और 6000 में बेच रही है तो यहां पे क्या होगा फैदा होगा यह नुकसान लाव हो गया हानी जादे में खरीदा कम में बेचा तो यहां पर हानी हो गया और हानी बराबर होता है CP माइनस SP तो 9000 में से 6000 गया तो 3000 और पहले क्या हुआ था CP तो 3000 अपर में 9000 बटे 9000 को ने इस से मल्टिप्लाइ किये तो यह आया अब यह हमेशा की तरह सवाल दिये जाते हैं करने के लिए तो सवाल को हल करने का प्रियास करें पहला सवाल यहां पे कुछ मिस्टेक हो गया है एक बस तू यहां पे 8% होना चाहिए 8% के लाव पर 540 रुपे में बेचा गया तो क्रेमोले गयात कीजिए तो मान लेते हैं इसका क्रेमोले माना कि क्रेमोले या इसको हम CP कहते हैं CP बराबर में X है ठीक है अब लाव हुआ लाव दिया हुआ है 8% लाव तो लाव बराबर में क्या हो जाएगा X का 8% तो हम ग्याद करते हैं या X गुने 8 वटे 100 तो काटे नहीं अभी ऐसे ही रहने थे तो यह 108 यह हो जाएगा 8X अपवड में 100 ठीक है अब यह हो गया आपका लाव तो CP क्या हो जाएगा SP SP बराबर होता है CP प्लस लाव तो लाव हमारा तो CP क्या था X और इसमें 8X अपवड में 100 जोड़े तो यह LCM लेंगे तो यह हो जाएगा 108 X अपवड में 100 तो यह जो है इसके 540 के बराबर है जो 540 में खरीदा था according to question यह हो जाएगा 108 X अपवड में 100 बराबर में 540 तो X बराबर में क्या हो जाएगा 540 गुने 100 बराबर में 108 तो यह 5 यह होता है तो यह हो जाएगा 500 तो आप देख सकते हैं उस बस्तू का बस्तू का क्रेमुले कितना हो गया क्रेमुले 500 रुपे हो गया answer ठीक है था नेक्स सवाल देखते हैं यहाँ पर दिया हुआ है 375 रुपे में कुरसी खरीदा खरीदी और 400 रुपे में बेच दिया गया तो लाब नेम में रच ग्याद खीए तो यहाँ पर CP दिया हुआ है 375 SP दिया हुआ है 400 तो लाब क्या हो गया लाब हो जाएगा SP माइनस CP होता है तो यह 300 पिछट यह 400 में से 375 गया तो यह हो गया 25 तो लाब परसेंट निकालना है लाब परसेंट बराबर में 25 था यह और CP क्या है 375 गुड़े में 100 परसेंट तो यह काटेंगे तो यह 15 जाएगे होता है और इसको काटेंगे तो 5 से काटेंगे तो यह 20 पंचे सो और यह 3 यानि 6 सही 2 बटे 3 परसेंट इसका यह आंसर हुआ ठीक है यह था आज का वर्षीट अच्छा लगे तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर कीजिए धन्यवाद